प्रभु यीशु के सामर्थ्य नाम में प्यारो, how to be victorious series के इस पांचवें भाग में आप सभी का हम स्वागत करते हैं। हम विश्वास रखते हैं अभी तक के भाग आपने जरूर देखे होंगे प्यारो, और आप आशीषित हुए होंगे। आज का विषय जो प्रभु हमें सिखाना चाहते हैं, आए उसमें जाए उससे पहले छोटी दुआ करें, परमेश्वर की सहायता हम मांगे। आइए दुआ करें। जीवित परमेश्वर, सामर्थ्य परमेश्वर, विजय दिलाने वाले परमेश्वर, हम आपके चरणों में आते हैं। जो हमें सामर्थ देता है उसकी सहायता से हम सब कुछ कर सकते हैं। जो हमारे साथ है वो जो इस दुनिया में है, जो हमारा शत्रु है, उससे भी कई गुना अधिक सामर्थी है वो परमेश्वर। हम आपके चरणों में आते हैं। जब हम सीख रहे हैं परमेश्वर कि how to be victorious, हम विजेता कैसे बने, तब हमारी ये दुआ है, तब हमारी ये प्रार्थना है, आप हमें अनुग्रह दीजिए प्रभु कि हम हमारे जीवनों में विजयों को देख पाए परमेश्वर। यीशु मसीह के नाम में जो लोग हारा हुआ जीवन जीते हैं, जो लोग आज निराश है, जो लोग आज चिंतित है, जो लोग परमेश्वर कोई भी तकलीफ समस्या से होकर गुजर रहे हैं, हमारी विनती है यीशु मसीह के नाम में वो अपने जीवनों में बड़े विजयों को देखे आज के वचन को सुनने के द्वारा। हम यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में प्यारे पिता प्रार्थना करते हैं, जब वे आज का वचन सुने, आपकी सामर्थ्य उनके जीवनों में बहे परमेश्वर, और शत्रु को उनके जीवन से हराया जाए प्रभु यीशु के नाम में। प्रभु आप अनुग्रह करिए परमेश्वर, इस वचन को न केवल सुनने के लिए, समझने के लिए, जीवन में अमल में लाने के लिए हमें मदद करिए परमेश्वर। यीशु मसीह के नाम से हमारी दुआ आपके चरणों में लाते हैं, आप कबूल करिए प्यारे पिता, प्रभु यीशु के नाम में, आमीन, आमीन। प्यारो, आज हम, अ, पिछले जितने भाग थे उसका रिवीजन नहीं करना चाहते समय बचाने के लिए, लेकिन अगर आपने अभी तक के जितने भी भाग थे नहीं देखे, आप जरूर लिंक हम आपको दे देंगे, आप उस पर जाकर उसे देख सकते हैं। आज का जो विषय है how to be victorious series का पांचवा भाग, वो है चैलेंज your challenges. जो हमारे जीवन में चुनौती है, एक हो, दो हो या अनेक हो, उस चुनौतियों को ललकारना कैसे है प्यारो, वो हम आज सीखना चाहते हैं। चैलेंज your challenges, चुनौती को ललकारो। पिछले जितने भी भाग थे इस सीरीज के, पहला शमूएल सत्रहवां अध्याय, उससे हमने इन बातों को सीखा है। और आज भी पहला शमूएल अध्याय सत्रह से दाऊद के और Goliath के बीच जो लड़ाई हुई उसके द्वारा इन बातों को हम सीखेंगे। प्यारों, गोलियात ने परमेश्वर के लोगों को प्यारों बार-बार चुनौती दी, लेकिन सबसे बड़ी समस्या यह थी कि साउल राजा और इज़राइल, इज़राइली लोगों में से कोई भी उसे चुनौती देने के लिए आगे नहीं आया। अभी तक क्या होता आया था, गोलियात आता था, वो परमेश्वर के लोगों को चुनौती दिया करता था, लेकिन जब तक दाऊद पिक्चर में नहीं आता तब तक और कोई भी ऐसा नहीं था, इवन साउल राजा भी नहीं, कोई भी ऐसा नहीं था जिसने हिम्मत जुटाई हो गोलियात को चुनौती देने की, उसकी चुनौती को ललकारने की। पहला शमूएल सत्रहवां अध्याय आठवीं आयत हम पढ़ना चाहते हैं प्यारो। देखिए वचन क्या कहता है। वह मतलब गोलियात खड़ा होकर इजरायली पांतियों को ललकार के बोला, तुमने यहाँ आकर लड़ाई के लिए क्यों पांति बांधी है? क्या मैं फलस्तीन नहीं हूं और तुम साउल के अधीन नहीं हो? अपने में से एक पुरुष को चुनो कि वह मेरे पास उतर आए और लड़े। समय बचाने के लिए पूरी आयत को नहीं पढ़ेंगे। पहला शमूएल सत्रह और आठ में हमने पढ़ा, वो गोलियात आता है और ललकारता है। ये दूसरी आयत, पहला शमूएल सत्रहवां अध्याय और दसवीं आयत, यहां पर लिखा है, फिर वह पलिस्ती बोला, मैं आज के दिन इजरायली पांतियों को ललकारता हूं, किसी पुरुष को मेरे पास भेजो कि हम एक दूसरे से लड़े। पहले भी हमने देखा उसने आकर चुनौती दी, फिर से यहां पर देख रहे हैं वो आकर ललकारता है, बोलता है, चुनौती देता है। पहला शमूएल सत्रहवां अध्याय और तेईसवीं आयत, तेईसवीं आयत, वह उनके साथ बातें कर ही रहा था कि पलिश्तियों की पांति में से वह वीर अर्थात गतवासी गोलियात नाम वह पलिश्ती योद्धा चढ़ आया और पहले किसी बातें कहने लगा और दाऊद ने उन्हें सुना। प्यारो, हमने देखा बार बार गोलियात आता है, परमेश्वर के लोगों को, साउल राजा को चुनौती दिए करता है। बार बार आकर वहां पर लिखा है, हमने जैसे पढ़ा वो बोला, बार बार हमने पढ़ा कि उसने ललकारा, कोई आकर मेरे साथ लड़ो, अगर आप हार जाओगे तो आपको मेरे दास बनना पड़ेगा, अगर मैं हार जाऊंगा तो मैं आपका दास बनूंगा। बार बार हर एक आयत में लिखा है वो आता था, चुनौती देता था, ललकारता था, लेकिन इजरायली लोगों में से उसकी चुनौती को ललकारने वाला कोई भी नहीं था। प्यारो, ये कितने समय तक चला? पहला शमूएल सत्रहवां अध्याय और सोलहवीं आयत, आए मिलकर पढ़े। ये सब कितने समय तक चला? वह पलिस्ती तो चालीस दिन तक सवेरे और सांझ को निकट आकर खड़ा हुआ करता था। कितने समय तक चला प्यारो ये सब? चालीस चालीस दिनों तक, और वो भी सुबह और शाम दोनों समय वो आता था, बार बार चुनौती देता था, ललकारता था, बोलता था कि कोई आओ मेरे साथ लड़ो। लेकिन उसकी चुनौती को ललकारने वाला इन चालीस दिनों में कोई भी, एक भी इजरायली लोगों में से खड़ा नहीं हुआ था प्यारो। कोई किसी में भी इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो आए और गोलियात की चुनौती को ललकारे। सब हिम्मत गवा बैठे थे। हमने जब पहले सेशन में देखा था, वहां लिखा था उनके मन कच्चे हो गए थे, उनके मन कमजोर हो गए थे। कोई भी इसमें से ऐसा नहीं था इन चालीस दिनों में जो आगे आए गोलियात की चुनौती को ललकारे। प्यारो, हो सकता है हमारी भी परिस्थिति ऐसी ही कुछ हो, जो हमारी चुनौतियां हैं उसका सामना करने में हम अपने आप को कमजोर महसूस करते होंगे। हमें ये ताकत नहीं है कि हम उसे, जो हमारी चुनौती है उसे ललकारें, उसका सामना करें, हमारी चुनौती को हम चुनौती दें। प्यारो, शायद हम कमजोर हुए, हो, हो चुके होंगे हमारी बीमारी के कारण, हमारी कर, हमारे कर्जे के कारण, हमारे परिवार में जो समस्या है उसके कारण, शादी में जो लंबा समय जा रहा है उसके कारण। जो भी आपकी चुनौती है, शायद हो सकता है आप में आज ताकत न हो कि आप आपकी चुनौतियों को ललकारो, आपकी चुनौतियों का सामना करो। लेकिन आज हम देखेंगे प्यारो, प्रभु आज हमें बल देगा कि हम वो लोग बनेंगे जो हमारी चुनौतियों को ललकारने के लिए आज खड़े हो जाएंगे। हालेलुया, आमीन। प्यारो, गोलियात चालीस दिन तक ललकारता रहा, लेकिन कोई भी ऐसा नहीं था जो उससे चुनौती दे, उससे ललकारे। पहला शमूएल सत्रहवां अध्याय और इकतालीस आयत में वहां पर लिखा है, गोलियात ने दाऊद को भी ललकारा। आइए पढ़े क्या वचन कहता है। और पलिस्ती चलते चलते दाऊद के निकट पहुंचने लगा, और जो जन उसकी बड़ी ढाल लिए था वह उसके आगे आगे चला। जब पलिस्ती ने दृष्टि करके दाऊद को देखा, तब उसने उससे तुच्छ जाना और कहा, क्योंकि यह लड़का ही था और उसके मुख पर लाली झलकती थी और वह सुंदर था। और उसने क्या कहा, तैंतालीस आयत, तब पलिस्ती ने दाऊद से कहा, क्या मैं कुत्ता हूं कि तू लाठी लेकर मेरे पास आता है? तब पलिस्ती अपने देवताओं के नाम लेकर दाऊद को कोसने लगा। फिर पलिस्ती ने दाऊद से कहा, मेरे पास आ, मैं तेरा मांस आकाश के पक्षियों को और वन पशुओं को दे दूंगा। यहां पर ये जो गोलियात है दाऊद को भी चुनौती देता है, और वैस जैसी तैसी चुनौती नहीं थी, वो, वो दाऊद को कोसता है, उसकी मजाक बनाता है और फिर कहता है मैं तेरा मांस आकाश के, आकाश के पक्षियों को और वन पशुओं को देगा दूंगा, मैं तुझे खत्म कर दूंगा। बहुत भारी चुनौती इस गोलियात ने दाऊद को दी, मैं तुझे आज खत्म कर दूंगा, मैं तुझे आज मार डालूंगा, मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगा, तू मेरे आगे कुछ भी नहीं है। प्यारो, ये चैलेंज जब गोलियात ने दाऊद को दी, तब दाऊद वो पहली व्यक्ति थी जिसने इस चैलेंज, इस चुनौती का, चुनौती का जवाब दिया, इस चुनौती को ललकारा। जब गोलियात की बातों को सुनते ही सब वहां से भाग जाते थे, तब दाऊद पहला था जिसने चुनौती देने वाले को चुनौती दी, उसे ललकारा, सामने बोलने की हिम्मत दिखाई। हालेलुया। अभी तक सब प्यारो, हम आगे जो वर्ष हमने पढ़ी उसमें हमने पढ़ा है, जब गोलियात चुनौती देता था वो लोग वहां से भाग जाते थे। प्यारो, वहां वचन में लिखा है जब गोलियात ने चुनौती दी, यहां पर आप पढ़िएगा, तब यहां पर क्या लिखा है, उस पुरुष को देखकर सब इजरायली अत्यंत भय खाकर उसके सामने से भागे। अभी तक सब भाग जाते थे, ये सब 40 दिन से हो रहा था, लेकिन दाऊद पहला था जिसने चुनौती देने वाले को चुनौती दी। चुनौती देख देखकर भाग नहीं गया, उस गोलियात की बातों को सुनकर डर कर भाग नहीं गया, वो चुनौती देने वाले को भी ललकारता है। हालेलुया। क्या कहता है दाऊद? आइए इस वचन को हम मिलकर पढ़े। पहला शमूएल सत्रहवां अध्याय और 26 आयत। तब दाऊद ने उन पुरुषों से जो उसके पास आकर खड़े थे पूछा कि जो उस पलिश्ती को मार, मार के इजरायलियों की नामधराई दूर करेगा उसके लिए क्या किया जाएगा? वह खतना रहित पलिश्ती तो क्या है कि जीवते परमेश्वर की सेना को ललकारे। हालेलुया। दाऊद वो पहला व्यक्ति था जिसने गोलियात की चुनौती को ललकारा और कहा वो खतना रहित पलिश्ती क्या है, मतलब वो जो परमेश्वर को नहीं जानता वो मेरा शत्रु क्या है कि वो परमेश्वर की सेना को ललकारे। हालेलुया। प्यारो, हमें हमारे युद्धों में चुनौती का सामना कैसे करना है, ध्यान से सुनिए। अगर आप अपने जीवन में जो भी चुनौती है उसका सामना करने में कमजोर महसूस कर रहे हो प्यारो, इस बात को आप ध्यान से पढ़े और सुने। हमारे, हमें हमारे युद्धों में चुनौती का सामना कैसे करना है, दो बातें इंपॉर्टेंट है, विश्वास करके और जो विश्वास हम करते हैं उसकी घोषणा करके। दो बातें हमें करनी है प्यारो। हम देखेंगे दाऊद ने गोलियात को चुनौती दी, उसकी चुनौती को दाऊद ने ललकारा। उसके अंदर भी ये दो बातें थी। हम जो हमारी चुनौती का सामना नहीं कर सकते, अपने आप को कमजोर महसूस कर रहे हैं, हमने हार मान ली है, हम निराश होकर बैठ गए। अगर हमें खड़ा होना है आज, हमारी चुनौती, हमारी चुनौतियों का सामना करना है, हमारी चुनौतियों को हमें ललकारना है, तो ये दो बातें हमें करनी है जो आज हम सीखेंगे। दाऊद ने भी की। कौन सी दो बातें? पहली बात विश्वास करना है और दूसरी बात हमारे विश्वास की घोषणा करनी है प्यारो। ये दो बातें हमारे लिए महत्वपूर्ण है। चुनौती का सामना करके उसके, उसे ललकारने की हिम्मत दाऊद में कहां से आई? इन दो बातों के द्वारा, उसके विश्वास के द्वारा। कौन सा विश्वास? कि परमेश्वर का नाम सामर्थी है, युद्ध परमेश्वर का है, परमेश्वर उसके साथ है और उससे परमेश्वर विजय दिलाएगा। हालेलुया। ये विश्वास आपको आज करना है। अगर आप अपनी चुनौतियों के सामने सिर झुका देते हो, हार मान लेते हो, निराश होकर थक कर बैठ गए हो, लेकिन आज आप चाहते हो कि आज आप खड़े हो जाओ, चुनौती का सामना करो, चुनौती को ललकारो, तो आपको ये विश्वास करना होगा जो दाऊद ने किया। अभी हम वचन से भी देखेंगे कौन सा विश्वास। परमेश्वर का नाम सामर्थी है, युद्ध परमेश्वर का है, आपका नहीं, नहीं। परमेश्वर आपके साथ है और परमेश्वर आपको विजय दिलाएंगे। ये विश्वास प्यारो हमें करना है। और उसके साथ साथ क्या करना है जो दाऊद ने किया, उसने क्या किया था और उसने इसी विश्वास को बोलने के द्वारा जाहिर किया, विश्वास की घोषणा की। दाऊद में चुनौती को ललकारने की हिम्मत कैसे आई? दो बातों के द्वारा। पहला विश्वास और दूसरा विश्वास को बोलने के द्वारा, उसकी घोषणा करने के द्वारा। युद्ध के बीच विश्वास करना और विश्वास की घोषणा करना प्यारो बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि विश्वास हमारी ढाल है प्यारो, जो युद्ध में हमें सुरक्षित रखता है प्यारो। युद्ध के बीच में हमें विश्वास करना है प्यारो, और विश्वास की घोषणा को हमें करना है, क्योंकि वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही आवश्यक है।
आइए हम वचन से देखें दाऊद ने कैसे ये किया। उस, उसने अपने विश्वास को जाहिर किया। उस, वो कौन सा विश्वास करता था और उसने क्या घोषणा की। पहला शमूएल सत्रहवां अध्याय और 45 आयत, आइए हम मिलकर पढ़े इस आयत को। वचन में लिखा है, दाऊद ने पलिश्ती से कहा, तू तो तलवार और भाला और सांग लिए हुए मेरे पास आता है, परंतु मैं सेनाओं के यहोवा के नाम से तेरे पास आता हूं, जो इजरायली सेना का परमेश्वर है, और उसी को तूने ललकारा है। दाऊद को विश्वास था कि परमेश्वर का नाम सामर्थी है और इसलिए वो गोलियात को कहता है, मेरे पास तलवार नहीं है, मेरे पास और कोई हथियार नहीं है, लेकिन मेरे पास सेनाओं के यहोवा का नाम है। हालेलुया। दाऊद को यह विश्वास था कि उसके पास जो नाम है वो गोलियात के नाम से भी अधिक सामर्थी है। क्या प्यारो, आप, आपके अंदर ये विश्वास है, जो परमेश्वर का नाम आपके पास है वो आपकी बीमारी से, कर्जे से, पारिवारिक समस्याओं से, आपके जीवन में जो भी चुनौती है, आपके जो भी शत्रु है, उनके नाम से अधिक सामर्थ्य है। आज विश्वास करें। दाऊद ने कहा, मेरे साथ जो है वो सेनाओं का यहोवा है और मैं उसको बजने वाला हूं, मैं उसका बेटा हूं। और उसने कहा, तूने मुझे नहीं, सेनाओं के परमेश्वर को ललकारा है। दाऊद जानता था, उससे विश्वास था, उसके युद्ध परमेश्वर लड़ते हैं। आज विश्वास करें प्यारो, जो आपको चुनौती दे रहा है, जो परिस्थिति, जो समस्या, जो तकलीफ, जो शत्रु, कई ऐसे शायद लोग भी हो सकते जो आपको चुनौती देते, वो आपको नहीं परमेश्वर को चुनौती दे रहे हैं। हालेलुया। प्यारो, जब साउल परमेश्वर के लोगों को सता रहा था और यीशु जब उससे मिले, प्रभु यीशु ने क्या कहा? तू मेरे लोगों को नहीं, मुझे सताता है। हालेलुया। प्यारो, आपको जो चुनौती दे रहा है वो कोई भी शत्रु क्यों ना हो, वो आपको नहीं परमेश्वर को चुनौती दे रहा है। ये दाऊद का विश्वास था प्यारो। दूसरी बात उसने क्या की, पहला शमूएल अध्याय 17 और 46 आयत, आज के दिन देखिए उसके, उसका विश्वास और विश्वास की घोषणा, आज के दिन यहोवा तुझको मेरे हाथ में कर देगा। हालेलुया। ध्यान से प्यारो इस आयत को पढ़े। परमेश्वर का दास दाऊद युद्ध का रिजल्ट आए उससे पहले विश्वास की घोषणा करके रिजल्ट डिक्लेयर करता है और कहता है, आज के दिन यहोवा तुझको मेरे हाथ में कर देगा। हालेलुया।
प्यारो, क्या आप आपकी चुनौतियों को देखकर ये कह सकते हो, हे बीमारी तेरा कुछ नहीं चलने वाला, प्रभु मुझे तुझ पर विजय देगा। हे कर्ज तेरा कुछ नहीं चलने वाला, मेरे जीवन से तुझे जाना है। आपको जो परेशान कर रहे हैं प्यारो, वो लोगों को देखकर उनके मुंह पर नहीं, लेकिन आपके विश्वास की घोषणा करते हुए आपकी दुआ में आप ये कह सकते हो, कोई भी मेरे आगे नहीं ख-, खड़ा रह पाएगा, कोई भी शस्त्र मेरे विरुद्ध सफल नहीं होगा। कि आप विश्वास से युद्ध का परिणाम आने से पहले विश्वास की घोषणा करके विजय को डिक्लेयर, जाहिर कर सकते हो प्यारो। दाऊद ने किया, हालेलुया, कहा आज प्रभु तुझ पर मुझे विजय देगा। प्यारो, वो विश्वास की घोषणा करता है। वो कहता है और मैं तुझको मारूंगा और तेरा सिर तेरे धड़, धड़ से अलग करूंगा, और मैं आज के दिन पलिश्ती सेना के लोथे आकाश के पक्षी और पृथ्वी के जीव जंतुओं को दे दूंगा। तब समस्त पृथ्वी के लोग जान लेंगे कि इज़राइल में एक परमेश्वर है। हालेलुया। युद्ध के रिजल्ट के, के आने से पहले, अभी तो परिणाम नहीं देखा था दाऊद ने, वो जाहिर करता है। विश्वास की घोषणा करना सीखिए प्यारो। परिणाम आने से पहले, जब सब नकारात्मक दिखता हो तब भी कहे प्रभु मुझे विजय दिलाएगा, प्रभु मुझे बाहर लाएगा, प्रभु मुझे बचाएगा, प्रभु मेरे लिए व्यवस्था करेगा, प्रभु मेरे लिए नौकरी के द्वार खोलेगा, प्रभु मेरे बिजनेस को जो मरा हुआ है प्रभु से उठाएगा। विश्वास से जाहिर करना सीखे। दाऊद ने किया प्यारो। पहला शमूएल सत्रहवां अध्याय और 47 आयत वहां पर लिखा है, और यह समस्त मंडली जान लेगी कि यहोवा तलवार व भाले के द्वारा जयवंत नहीं करता, इसलिए कि संग्राम तो यहोवा का है। ध्यान से पढ़े प्यारो इन बातों को जो जा-, दाऊद ने डिक्लेयर की, इसलिए कि संग्राम तो यहोवा का है। मेरे पीछे ऊंची आवाज में अपने घरों में जहां कहीं भी आप बोलिए, डिक्लेयर करें, विश्वास से जाहिर करिए, कहे इसलिए कि संग्राम तो, युद्ध तो यहोवा का है और वही मेरे शत्रुओं को हमारे हाथ में कर देगा। हालेलुया। दाऊद की प्यारो ये घोषणा थी प्यारो, उसका ये विश्वास और विश्वास की घोषणा। वो विश्वास करता है परमेश्वर का नाम सामर्थ्य उसे विजय दिलाने के लिए। वो विश्वास करता है युद्ध तो परमेश्वर लड़ेगा। वो विश्वास से घोषणा करता है, रिजल्ट अभी नहीं आया तब भी, कि मैं आज तुझे मारूंगा, मैं तुझे आज हराऊंगा, मैं तुझ पर आज विजय चा-, विजय पाऊंगा। हालेलुया। वो कहता है संग्राम, युद्ध मेरी तलवार या भाले से नहीं मिलने वाला, युद्ध तो यहोवा का है और वो मुझे विजय देगा। प्यारो, ये बहुत ही जरूरी है हम हमारे युद्धों में विश्वास रखें और विश्वास की घोषणा करें। मरकुस 11 में यीशु ने दो बातें कही। यीशु ने उसको उत्तर दिया कि परमेश्वर के ऊपर विश्वास रखो, पहली बात, और दूसरी बात, मैं तुमसे सच कहता हूं कि जो कोई इस पहाड़ से कहे, बोलिए कहे। दो बातें प्रभु यीशु ने सिखाई। पहली बात प्रभु यीशु ने क्या कही? मुझ पर, परमेश्वर के ऊपर विश्वास रखो। और दूसरी बात, मैं तुमसे सच कहता हूं, जो कोई इस पहाड़ से कहे कि तू उखड़ जा और समुद्र में जा पड़, और अपने मन में संदेह ना करे वरन प्रतीति करे कि जो कहता हूं वह हो जाएगा, तो उसके लिए वही होगा। हालेलुया। दो बातें, दो क्वालिटी दाऊद के अंदर थी जिसने उसे चुनौती को ललकारने के लिए बल दिया। दो बातें, विश्वास परमेश्वर के ऊपर का और दूसरी विश्वास की घोषणा। दो बातें प्यारो प्रभु यीशु ने भी सिखाई, आप विश्वास रखो और पहाड़ों से, जो हमारे जीवन में बड़े-बड़े पहाड़ हैं, उससे हमें कहना है, घोषणा करनी है, बोलना है कि हे पहाड़ तू खड़ कर समुद्र में जा गिर। आप कहते हो प्यारो, क्या विश्वास की घोषणा करते हो? अगर नहीं करते प्यारो, आप अपने जीवन के युद्धों में विजय नहीं हो पाओगे। प्यारो, हमें विश्वास रखना है और विश्वास की घोषणा करनी है। वचन हमें कहता है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है प्यारो, हम जो बोलते हैं वो बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि वचन कहता है जीभ के वश में मृत्यु और जीवन दोनों होते हैं, और जो उसे काम में ला, लाना जानता है वह उसका फल भोगेगा। प्यारो, हमारे जीव में जीवन है। अगर आप जीवन को बोलते हैं, आप विजय को घोषित करते हैं, आप विजय को देखेंगे। नेगेटिव बातें बोलना बंद करिए, मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा, अब तो ये बीमारी मुझे लेकर ही जाएगी। आप क्या बोल रहे हैं प्यारो? आपके मुंह से क्या विश्वास की बातें निकल रही है? आप, आप ये बोल रहे हैं मैं ये कर्जे से कभी नहीं बाहर आ पाऊंगा। आप ये बोल रहे हैं पूरा जीवन चला गया, मैं अपना घर कभी नहीं देख पाऊंगा। ये नकारात्मक बातें बोलना बंद करिए, विश्वास से डिक्लेयर करना चालू कीजिए। प्रभु की दया से मैं अपने घर को देखूंगा, प्रभु की दया से और उसके नाम के सामर्थ्य में मैं इस बीमारी के ऊपर विजय को देखूंगा। विश्वास करिए प्यारो, आपकी नौकरी के द्वार के द्वार, द्वार नहीं खुल रहे, ये मत बोलिए अभी तक बहुत मेहनत की, अभी तक कुछ नहीं हुआ और आगे भी कुछ नहीं होगा, ये बोलना बंद करिए। आपकी जीभ में जीवन है, जीवन को बोलिए, आशीषों को बोलिए, कहे मेरे लिए नौकरी के द्वार खुल जाए, प्रभु खोलेगा प्यारो। कहिए मेरे लिए अच्छे से अच्छी नौकरी, गवर्नमेंट जॉब मुझे मिलेगी, आपके लिए प्रभु करेगा। विश्वास से पहाड़ को कहोगे वो पहाड़ हटेंगे, हटेगा, बंद द्वार खुलेंगे। प्रभु का वचन कहता है जीभ की सत्ता में जीवन है। नीति वचन बारहवां अध्याय चौदहवीं आयत कहती है, सज्जन अपने वचनों के फल के द्वारा भलाई से तृप्त होता है। आप वचनों का जो आप बोलते हैं उसका फल खाओगे। नीति वचन अध्याय छह में कहता है तू अपने ही मुंह के वचनों से फंसा। आप वचनों से आशीष को बोल सकते हो, आप वचनों से प्यारो फंस भी सकते हो नकारात्मक बातों को बोलने के द्वारा। प्यारो, कोई कई लोगों को हमने सुना, कई लोग ने हमें कहा कि मैंने प्रभु से कहा बहुत सेवा हो गई प्रभु, अब एक आध बीमारी आ जाए तो अभी ठीक है कि थोड़ा वो बहाने मुझे आराम मिल जाए, और वो सचमुच बीमार हुए। क्यों? क्योंकि उन, वो अपने वचनों से फंसे। प्यारो, हमें वचनों से, मुंह से, जीभ से नकारात्मक बातों को नहीं बोलना है। दाऊद के समान विश्वास की घोषणा को करना है। हालेलुया। नकारात्मक बातें, नेगेटिव बातें मुंह से बोलना बंद करिए। दाऊद के समान सीखिए, भले ही परिस्थिति बड़ी क्यों ना हो, उसके सामने देखकर विश्वास की घोषणा को करना शुरू करिए प्यारो। वचनों की प्रॉमिस का दावा करना शुरू करिए प्यारो, और आप उसके द्वारा विजय को देखोगे प्यारो। सुने सुनेनीम के विषय में वचन में लिखा है, दूसरा राजा अध्याय चार, चार में, सुनेमीन का बेटा मर गया था प्यारो। पूरा मैं नहीं पढ़ूंगा समय बचाने के लिए। वो बेटा जब मर गया, वो वहां से परमेश्वर के दास एलीसा के पास जाने को निकली। वो रोई नहीं, कुड़कुड़ाई नहीं, नकारात्मक बातों को नहीं बोला। जब उसके पति ने पूछा तू कहाँ जा रही है, आज को, आज तो कोई विशेष दिन नहीं है, फिर भी तू कहाँ जा रही है? तब उसने तब उसने जवाब दिया, तेईसवीं आयत लिखा है, कल्याण होगा, सब कुछ ठीक है, ठीक ही होगा। बेटा मर गया है फिर भी वो कहती है सब ठीक होगा।
वो जब परमेश्वर के दास के, अ, चेले से मिलती है, परमेश्वर के दास के सेवक से मिलती है, तब वो उससे पूछता है क्या सब कुछ ठीक है, कुशल है? तब वो क्या जवाब देती है? हाँ, सब कुछ कुशल है। प्यारो, वो यहां पर अपना बेटा मर गया है, फिर भी कोई भी नकारात्मक बातें मुंह से नहीं निकालती। ये नहीं कहती क्या हो गया, सब कुछ लूट गया, सब कुछ बर्बाद हो गया, बुढ़ापे में एक ही बेटा तो मिला था वो भी चला गया, परमेश्वर तू कैसा है, तूने मेरे एक लौते बेटे को ले लिया। नकारात्मक बातें नहीं बोलती। इतना भारी दुख आने पर उसका पति पूछता है, एलीशा का दास आकर उससे पूछता है, दोनों को कहती है सब कुछ ठीक है, कल्याण है, कुशल है। और उसके साथ अच्छा ही हुआ कि उसने, क्योंकि उसने मुंह से नकारात्मक बातें नहीं बोली, विश्वास की कबूलात की, कुशल होगा बोला और उसके लिए कुशल ही हुआ, उसके मरे हुए बेटे को जिलाया गया। हालेलुया। आपके जीवन में ऐसी मरी हुई कोई परिस्थिति है, सालों से डेट, कोई परिणाम नहीं, कोई बदलाव नहीं, कोई चेंज नहीं, अभी भी बोलिए सब ठीक होगा। अभी भी बोलना जारी रखे, सब कुछ अच्छा ही होगा। और परमेश्वर आपके बोलने पर, आपके विश्वास के ऊपर मोहर लगाएंगे। हालेलुया। प्यारो, जब साउ-, पाउल तूफान में फंसा था, पौलुस, प्रेरितों के काम 27 आयत, बड़ी आंधी थी और ऐसी आंधी वहां पर लिखा है कई दिनों से उन्होंने सूरज और चांद को भी, तारों को भी नहीं देखा था। इतनी भारी आंधी थी, यहां तक कि उन्होंने बचने की आशा भी छोड़ दी थी। और ऐसे समय में 25वीं आयत में पौलुस कहता है, इसलिए सज्जनों ढाढ़स बांधो, क्योंकि मैं परमेश्वर की प्रतीति करता हूं, विश्वास करता हूं कि जैसा मुझे कहा गया है वैसा ही होगा। हालेलुया। बहुत भारी तूफान के बीच जब सब ने आशा छोड़ दी है जीने की, तब पौलुस कहता है जो प्रभु ने मुझे कहा है वो ही होगा। मुझे बचाने के लिए प्रभु ने बोला है, वो मुझे बचाएगा। हालेलुया। क्या आपके जीवन के तूफानों में आप पौलुस के समान ये शब्दों को कह सकते हो कि प्रभु ने जो वचन मुझे दी है वो पूरा कर कर रहेगा? क्या पौलुस के समान कह सकते हो प्यारो? हमें चुनौती को ललकारते सीखना है। कैसे ललकारेंगे? हमारे विश्वास को बनाए रखने के द्वारा और उसकी घोषणा के द्वारा। पौलुस ने घोषणा की, हम नहीं मरने वाले, क्योंकि प्रभु ने मुझे जो बोला है वो कभी भी झूठा नहीं ठहरेगा, वो उससे पूरा करेगा। हालेलुया।
एक बार पौलुस जब प्रचार कर रहा था प्रेरितों के काम 20वें अध्याय में, वहां यूतुखुस नाम का एक लड़का था, वो तीसरे मंजिले से गिर गया और लोगों ने उसे मरा हुआ उठाया। तब भी पौलुस ने क्या कहा था, आइए इस बात को हम पढ़े। तब पौलुस ने उन लोगों से कहा 10वीं आयत में, घबराओ, घबराओ नहीं, क्योंकि उसका प्राण उसी में है। हकीकत में तो वो मर गया था, लेकिन पौलुस डिक्लेयर करता है वो मरा नहीं है, वो जिंदा है और उसका प्राण उसी में है। और उसके बाद वहां पर लिखा है वो जाकर रोटी तोड़कर खाने लगा। हालेलुया। इसे विश्वास बोलते हैं प्यारो। अगर आप चैन की नींद नहीं सो पाते, आपके अंदर विश्वास की कमी है प्यारो। आप चैन से खाना नहीं खा पाते, आपके अंदर विश्वास की कमी है। आप मांगिए, प्रभु मुझे अनुग्रह दे कि मैं विश्वास कर पाऊं, मेरे विश्वास को दृढ़ कर। पौलुस तो वो मर गया है, उसके लिए दुआ करके आया और आराम से खाने लगा प्यारो। ये विश्वास है प्यारो, क्योंकि उसे पता था जो मैंने मांगा है वो प्रभु करेगा, उसे जिंदा करेगा। क्या आप अपने युद्धों के समय में, तकलीफ के समय में चैन से खा सकते हो, चैन से सो सकते हो? तो उससे विश्वास बोलते हैं। विश्वास मतलब आपकी भरी, ब-, हर एक चिंताओं को आपने प्रभु को दे दिया है, आप उसके ऊपर भरोसा बनाए रखे हो कि वो सब कुछ संभालेगा। जब आपको पक्का भरोसा है, आप चैन से सोओगे और चैन से खाओगे। और वही हुआ, 12वीं आयत में लिखा है, और वे उस लड़के को जीवित ले आए। हालेलुया। प्यारो, आइए आज अपने आप को तैयार करें, विश्वास को फिर से बनाए। विश्वास अगर मरा हुआ है उसे जिलाए, कहे प्रभु मैं विश्वास में कमजोर हूं, निर्बल हूं, मेरे विश्वास जो, मेरा विश्वास जो मरा हुआ है, कमजोर है, उसे जीवित कर, दृढ़ कर और आज से विश्वास की घोषणाओं को करना शुरू करें। प्यारो, हम हमारे युद्धों में जो भी चुनौती हमारे सामने है, कैसे उसका सामना करें। दो बातें जो दाऊद ने की, पहली बात विश्वास को करके और विश्वास की घोषणाओं को करके। प्यारो, हमने हमारे जीवन में ये बातों को अनुभव किया है। जब विश्वास किया और विश्वास से घोषणा की, बड़े विजयों को देखा है। इन दो बातों से हमने हर एक चुनौती का सामना किया है, उसको ललकारा है प्यारो, और बड़े विजयों को देखा है। जब मेरे मम्मी का पेंशन शुरू नहीं हो रहा था, जो लेडी ऑफिसर थी बार-बार धक्के खिला रही थी, और जब हम, जब हम उनके डेस्क पर जाते, टेबल के पास जाते, वो देखती भी नहीं हमारी ओर। वो अपने असिस्टेंट से कह देती, इशारा करके देख लो इन्हें। इतना घमंड क्यों? क्यों नहीं देखती थी? पैसे चाहिए थे।
और ऐसे समय में जब हम धक्के खा रहे थे, पेंशन शुरू नहीं हो रहा था, मैंने, हमने विश्वास से डिक्लेयर करना शुरू किया, एक रुपया भी नहीं देंगे। और दूसरी बात, अगर ये ले, ये लेडी, ये लेडी ऑफिसर या तो बदलेगी और अगर नहीं बदलेगी प्रभु यहां से उसे उठा लेगा। और हुआ भी ऐसा प्यारो, जो विश्वास किया और जो विश्वास की घोषणा की वो ही प्रभु ने किया। एक ही सप्ताह के अंदर उसका एक्सीडेंट हुआ, उसे रजा छुट्टी लेनी पड़ी, वो घर पर गई, उसके बदले और नया ऑफिसर वहां पर आया, दूसरा नया ऑफिसर, और उसने हमारी फाइल आगे बढ़ाई और मम्मी का पेंशन शुरू हो गया। हालेलुया। हमारे चर्च के एक बहन नर्स है, उनको, अ, कोई गलत रीति से धमकी दे रहा था, मैं तुम्हारी नौकरी से तुम्हें, अ, अ, नौकरी आपकी मैं छीन लूंगा, आपको आपकी नौकरी गंवानी पड़ेगी, आपके ऊपर ये इल्जाम लगाऊंगा, वो इल्जाम लगाऊंगा। और बड़ा बड़ा वो अधिकारी था। हमने उनसे कहा या तो वो बदलेगा या तो प्रभु उसको बदल देगा, उसकी जगह को बदल देगा। थोड़े ही समय में प्यार उसके ट्रांसफर हो गए। ये हमारा परमेश्वर है। आप जो विश्वास करोगे, आप जो विश्वास से डिक्लेयर करोगे, वो परमेश्वर आपके लिए करेगा। हालेलुया। परमेश्वर के दास बेनी साहब के विषय में हम, अ, देख रहे थे प्यारो, उन्होंने, अ, उनका घर गवाया, उनके डिवोर्स की जो प्रोसीजर थी, उनके डिवोर्स हुए थे उनकी वाइफ से, और वो सारी प्रोसीजर के कारण, वो जो भी हुआ उसके कारण उनको अपना घर गंवाना पड़ा। लेकिन परमेश्वर की दया से 3 साल के बाद दोनों फिर से एक हुए। प्रभु ने उनको एक किया उनके अनुग्रह में, और उन्होंने एक नया घर परचेस करने के लिए, खरीदने के लिए आगे कदम बढ़ाया। और वो जो घर था उसके लिए सब कुछ हो गया, फाइनेंस ये हो गया, सब कुछ हो गया, और उन्होंने वो घर खरीद लिया। और वो, वही समय में परमेश्वर के दास केनेथ कोपलैंड साहब का उनके ऊपर फोन आया और उनको कहा, आप विश्वास से जो डिक्लेयर करोगे वो आपके लिए प्रभु करेंगे। पास्टर बेनी हिन साहब ने इस बात को गंभीरता से लिया। उन्होंने और उनके वाइफ ने विश्वास से डिक्लेयर करना शुरू किया कि प्रभु ये साल में हम हमारे ऊपर जो कर्जा है, इस घर के लोन का कर्जा, उससे हम आजाद होंगे, उससे हम फ्री होंगे यीशु मसीह के नाम में। उन्होंने और उनकी वाइफ ने विश्वास से घोषणा करना शुरू किया, जैसे परमेश्वर के दास केनेथ कोपलैंड साहब ने उनसे बताया था। और प्यारो, थोड़े ही समय में एक व्यक्ति ने उनसे फोन किया, वो दुबई से बोल रहा था, और उन्होंने बताया मैं आपको आप-, आपके घर के लिए कुछ प्रेम भेंट, कुछ गिफ्ट डोनेट करना चाहता हूं। और उन्होंने उनको पचास हजार डॉलर दिए। हालेलुया।
थोड़े ही समय के अंदर वो नाइजीरिया गए और वहां से एक व्यक्ति ने फिर से उनको मिलकर कहा, मैं आपके घर के लिए आपको मदद करना चाहता हूं। और उन्होंने $400,000 परमेश्वर के दास को उनके घर के लिए दिए। हालेलुया। वही साल जो साल में उन्होंने अपना घर लिया था लोन के ऊपर, वही साल उनका पूरा कर्जा प्रभु ने दूर किया, वो घर लोन फ्री हो गया और वो कर्जे से मुक्त हो गए। हालेलुया। परमेश्वर वो परमेश्वर है प्यारो। आप जो विश्वास करोगे, आप विश्वास से जो घोषित करोगे, वो आपके लिए करेगा प्यारो। आज आपको हम चुनौती देना चाहते हैं, आज हम, आज हम आपको प्रोत्साहित करना चाहते हैं प्यारो। चैलेंज योर चैलेंजेस। आपकी चुनौतियों को ललकारना शुरू करें प्यारो। उसके आगे घुटने न टेक दे, उसके आगे निराश होकर बैठ न जाए। हो सकता है काफी समय गया हो, हो सकता है अभी तक कोई परिणाम ना आया हो, हो सकता है अभी तक प्रार्थनाओं का जवाब ना मिला हो प्यारो। हार मत मानिए, जारी रखे विश्वास करना और विश्वास की कबूलात करना और उसके द्वारा अपनी चुनौतियों को ललकारना जारी रखे प्यारो। आज नहीं तो कल आप बड़े विजयों को जरूर देखेंगे प्यारो। हम आपके लिए दुआ करना चाहते हैं। अगर आपको लग रहा है मैं अपनी चुनौतियों के सामने घुटने टेक देता हूं, मैं निराश होकर बैठ जाता हूं, मुझ में वो ताकत नहीं है कि अब मैं मेरी चुनौतियों से लड़ पाऊं, उसका सामना कर पाऊं, मुझ में अब वो विश्वास नहीं रहा, मेरी प्रार्थना मेरी दुआएं कमजोर हो चुकी है, हम आपके लिए दुआ करना चाहते हैं। आइए हमारी आंखों को बंद करें प्यारो, अपने हाथों को उठाए और हाथ उठाकर प्रभु से कहे, प्रभु आज मैं वो व्यक्ति बनना चाहता हूं जो अपनी चुनौतियों को ललकारने वाला हो। 40 दिन तक गोलियात ललकारता था, चुनौती देता था, लेकिन कोई नहीं था जो उससे चुनौती दे। लेकिन दाऊद वो व्यक्ति था जिसने गोलियात को चुनौती दी। हाथ उठाकर कहे, प्रभु मैं दाऊद के समान बनना चाहता हूं। दाऊद इसलिए चुनौती दे पाया क्योंकि उसके अंदर विश्वास था, और दूसरा वो विश्वास की घोषणा करने वाला व्यक्ति था। हाथों को उठाकर प्रभु से कहे, प्रभु मेरे अंदर जो अविश्वास है उससे आप दूर करिए प्रभु, मुझे विश्वास में दृढ़ करिए। मेरे विश्वास की ढाल कमजोर हो चुकी है, टूट चुकी है, लेकिन आज मैं प्रार्थना करता हूं दाऊद के समान मेरा विश्वास बनाए, पौलुस के समान मेरा विश्वास बनाए। प्रभु मुझे अनुग्रह दीजिए, मैं चुनौतियों को देखकर विश्वास में कमजोर ना हो जाऊं, लेकिन विश्वास के साथ, विश्वास की घोषणा के साथ उसे ललकार सकूं प्रभु।
हाथ उठाकर मांगे, प्रभु आज आपके विश्वास को पुनर्जीवित करने जा रहे हैं, आपके विश्वास में आपको दृढ़ करने जा रहे हैं, रिवाइव करने जा रहे हैं आपके विश्वास को, ताकि आप अपनी चुनौतियों को ललकार सको और बड़े विजयों को देख पाओ। प्रभु यीशु के नाम में प्यारे परमेश्वर, हम आपके चरणों में आते हैं। अगर हम विश्वास में कमजोर हुए, हम क्षमा मांगते हैं, हमें आप माफ करें प्रभु, आप हमें क्षमा दीजिए प्रभु। लेकिन आज हमारी दुआ है यीशु मसीह के सामर्थी नाम में दाऊद के समान हमारे विश्वास को दृढ़ करिए। हम विश्वास रखें कि आपका नाम सेनाओं के यहोवा, आपका नाम यीशु मसीह, आपका नाम सामर्थी है हमारे शत्रु के नाम से। हम विश्वास करें युद्ध हमारा नहीं है, संग्राम युद्ध तो हमारे परमेश्वर का है, वो हमारे लिए लड़ेगा। हमें अनुग्रह दीजिए कि हम विश्वास की घोषणा करना सीखे। दाऊद ने जैसे जाहिर किया, आज गोलियत मैं तुझे मारूंगा, हराऊंगा। युद्ध का रिजल्ट आने से पहले विश्वास से उसने रिजल्ट को जाहिर किया। हमें अनुग्रह दीजिए कि हम विश्वास से हमारे जीवनों में आपके वचनों को घोषित करना, उसकी घोषणा करना जारी रखें प्रभु, ताकि हम विजय को देखें। हमारे मुंह से नेगेटिव बातें, नेगेटिव डिक्लेरेशन न निकले, नकारात्मक बातें न निकले, कुड़कुड़ाहट न निकले। वो सुने की जो स्त्री थी प्रभु, उसका बेटा मर गया था, फिर भी उस भारी दुख के समय में उससे मुंह, उसके मुंह से नकारात्मक बातें नहीं निकली। अनुग्रह दीजिए प्रभु, हमारी तकलीफों, दुखों, प्रश्नों में, युद्ध के समय में मुंह से नकारात्मक बातें नहीं, विश्वास की घोषणा को हम करना सीखे प्रभु। वचनों को हम विश्वास से घोषित करना सीखे हमारे जीवन में, और बड़े परिणामों को, बड़े विजयों को देखें। अगर इनका विश्वास कमजोर है प्यारे पिता, हम दुआ करते हैं इनके विश्वास को दृढ़ करें और विश्वास की घोषणा करना सिखाए, ताकि वो अपनी चैलेंज को चैलेंज करना सीखे प्रभु, अपनी चुनौतियों को ललकारना सीखे यीशु मसीह के नाम में, और बड़े विजयों को देखे। यीशु मसीह के नाम से हमारी दुआ है, आप कबूल करिए प्यारे पिता, आमीन और आमीन। प्रभु आप सभी को प्यारो आशीषित करे इन वचनों के द्वारा। जो प्रभु ने आपसे बात की है वो अपने जीवन में अमल में लाए, ताकि आप विजेता सही मायने में बन सको। प्रभु आप सभी को आशीषित करे। Thank you.